दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। सीटेट पेपर वन या पेपर टू की तैयारी करें, संस्कृत की तैयारी कंप्लीट यहां से कराई जा रही है। संस्कृत पैराग्राफ हल करने का ट्रिकी वीडियो, संस्कृत पैडागॉजी हल करने का ट्रिकी वीडियो, संस्कृत का निचोड़ और संस्कृत की मैराथन, इतनी सारी क्लासेज हो चुकी हैं। अगर आपने नहीं देखा तो उनकी एक हमने अलग से प्लेलिस्ट बना दी है जो यहाँ पे आपको आई बटन में मिल जाएगी, उसको आप क्लिक करके देख लीजिएगा। आज की इस वीडियो में हम आपको शॉर्ट ट्रिक से प्रत्यय आपको बताएंगे। हालांकि कुछ अपवाद वाले क्वेश्चन होंगे, उसके लिए तो आपको दो तीन घंटे पढ़ना पड़ेगा, बट यहाँ पे शॉर्ट वीडियो में दस मिनट में आपको प्रत्यय हम शॉर्ट ट्रिक से बताएंगे। इसी में से इसी पैटर्न पे आपकी परीक्षा में क्वेश्चन आना है। संस्कृत में डायरेक्ट प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, पैराग्राफ में कुछ शब्द प्रयोग किए जाते हैं, उन्हीं में से पूछा जाएगा कि कौन सा प्रत्यय यहाँ पे लगा हुआ है। तो इस वीडियो को शुरुआत से अंत तक देखिए और इसके नोट्स जरूर बना लीजिए, ठीक है। इसको आप लिख लीजिए कहीं पे और फिर आप बताइएगा कि क्वेश्चन लग रहे हैं कि नहीं लग रहे हैं। पहले इसकी थ्योरी कराएंगे, फिर आपको इससे संबंधित छह क्वेश्चन हम कराएंगे दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस में जो प्रश्न पूछे गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जिन लोगों ने अभी तक सीटेट संस्कृत के या अन्य विषयों के नोट्स नहीं लिए, इस नंबर पर व्हाट्सएप करके नोट्स को जल्द से जल्द परचेज कर लें। पेपर के अगर आप एक दिन भी पहले नोट्स को अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आप इतना नंबर ले आएंगे कि कम से कम पास हो जाए, ठीक है। आप कम कम समय में यही बेहतर है आपके लिए कि आप फटाफट से नोट्स को पढ़ लें और उसी में से बहुत सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में आ जाएंगे। हिंदी में तो आप सबने प्रत्यय पढ़ा ही होगा। प्रत्यय का मतलब क्या होता है? जो मूल शब्द होता है उसके अगर अंत में कोई शब्द जुड़ जाए, यानी मूल शब्द के अंत में जुड़ने वाले शब्दांश क्या कहलाते हैं? प्रत्यय कहलाते हैं। और उपसर्ग कब जुड़ते हैं? तो उपसर्ग जो है मूल शब्द के शुरुआत में जुड़ते हैं। यहाँ पे आपकी परीक्षा में जो क्वेश्चंस ज्यादातर पूछे जाते हैं वो प्रत्यय से पूछे जाते हैं। तो प्रत्यय मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। कृत प्रत्यय का मतलब ये होता है कि ये ऐसे शब्दांश होंगे जो धातु या फिर क्रिया क्रिया के अंत में जुड़ेंगे। क्रिया क्या होती है आपको पता होना चाहिए कि जिस शब्द से किसी कार्य का करना या होना पाए पाया जाए उसी को हम क्या कहते हैं? क्रिया कहते हैं। तो कृत प्रत्यय क्या होते हैं? जो क्रिया के अंत में लगे, जैसे आना, जाना, खाना, पीना, पढ़ना, लिखना, ये क्या है? क्रियाएं हैं। और इनसे जो शब्द बन जाते हैं उनको हम क्या कहते हैं? कृदंत शब्द कहते हैं, ठीक है। इसको हमने टाइप नहीं किया क्योंकि समय बहुत ही कम है। तो यहाँ पे आपको हम कुछ शॉर्ट ट्रिक्स बताएंगे। वैसे तो अगर डिटेल से आप प्रत्यय पढ़ेंगे तो आपको कम से कम तीन चार घंटे चाहिए प्रत्यय को डिटेल से पढ़ने के लिए। यहाँ पे आपको उतना ही पढ़ाया जा रहा है जितना आपकी परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। दो से तीन प्रश्न टोटल, अगर आपने पेपर वन पेपर टू दोनों ही अप्लाई किया है तो दो से तीन प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अगर आपका सिर्फ पेपर वन है तो एक या दो प्रश्न, एक प्रश्न कम से कम पूछा जाता है, कई बार नहीं भी पूछा जाता है, बट आपको पढ़ना चाहिए।
यहां पे देखिए कुछ प्रत्यय लिखे हुए हैं और उनकी पहचान है। जैसे आप पहचानेंगे कैसे, क्वेश्चन दे देगा कि पठितः में पठितः में कौन से प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, इन्हीं में से चार ऑप्शन दे देगा, ता, कत्वा, तब्यत, शत्र, तुमुन। तो आप कैसे पहचानेंगे, ये पहचान है इसकी। अर्थात पहचान में क्या हुआ है कि जिस जिन शब्दों के अंत में तह लगा हुआ हो, ये ट्रिक है, ठीक है। कुछ अपवाद वाले भी क्वेश्चन होंगे, उसमें ट्रिक काम नहीं करेगी, बट इतना आपको जानकारी मिल जाएगी कि आप सीटेट यूपीटेट लेवल के क्वेश्चंस को कर ले जाएंगे, ठीक है। तो इसकी पहचान क्या है कि जो शब्द होगा उसके अंत में क्या लगा होगा, ता, पठितः, हसितः, इस तरीके के जो शब्द होंगे वहां पे कौन सा प्रत्यय होगा, तो ता प्रत्यय होगा, ता, आधा का और ता। इसी तरीके से दूसरा प्रत्यय यहाँ पे कौन सा है और इसकी पहचान क्या आप देखिएगा, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ तत्वा, आधा का आधा ता और वा। यहाँ पे क्या है, ऐसे शब्द जिनके अंत में क्या लगा होगा, त्वा लगा होगा, त्वा, पीत्वा, दत्वा, हसित्वा, पठित्वा, लिखित्वा, इनमें कौन सा प्रत्यय होगा, इनमें एक त्वा प्रत्यय होगा। इसी तरीके से यहाँ पे तीसरा है तब्यत प्रत्यय। इसकी पहचान क्या है, इसकी पहचान ये है कि जो शब्द होगा उसके अंत में लिखा होगा तब्य, पढ़ितव्य, हसितव्य, तो ये इसकी पहचान है तीसरे प्रत्यय की। चौथा यहाँ पे शत्र प्रत्यय, इसकी पहचान क्या होगी, लास्ट में लिखा होगा अत होगा या अन होगा, अर्थात हसत, ठीक है, पठन, गमन, ऐसे आपको पहचानना है। अब कई बार क्वेश्चन ऐसे पूछ लेगा कि सत्र वाला कौन सा उदाहरण इनमें से कोई दे देगा, या फिर इनमें से उदाहरण देकर के आपसे पूछ लेगा कि प्रत्यय कौन सा है। बस ऐसे ही आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। और ये भी ध्यान रखिएगा कि जो शब्द इनसे बनते हैं उनको हम क्या कहते हैं, कृदंत शब्द भी कहते हैं। अब बात करते हैं तुमुन। आपकी परीक्षा में कौन सा सबसे ज्यादा पूछा जाता है वो भी हम आपको बता देते हैं। सबसे ज्यादा जो पूछा जाता है आपकी परीक्षा में, शुरुआत के ये दो पूछे जाएंगे, या फिर आपसे तुमुन पूछा जाएगा, या फिर अनियर पूछा जाएगा, और या फिर एक नीचे है आपका लुट, ये ज्यादा पूछे जाते हैं। तो इस पे आप जरूर इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, क्वेश्चंस तो हम आपको अभी कराएंगे ही, ठीक है। तो तबियत, तबियत आपको समझ में आया। तुमुन में आ जाइए। तुमुन में आपको क्या मिलेगा लास्ट में, जैसे यहाँ पे क्या है, तुम मिलेगा, तो हसितुम, पठितुम, गंतुम, इस प्रकार के उदाहरण आपको देखने हैं। इस प्रकार के उदाहरण जिसमें तुम लास्ट में मिल रहा है उसमें तुमुन प्रत्यय होगा, सबसे आसान यही है। अनियर में क्या होगा, नीय होता है, अंत में क्या होगा, नीय होगा। जहां भी नी लिखा हो अंत में, पठनी, गमनी, हसनीय, तो वहां पे क्या होगा, नीय, नी लिखा होगा, मतलब नी शब्द के अंत में होगा, और वहां पे प्रत्यय कौन सा होगा, अनियर। इसमें बच्चे कंफ्यूज आते हैं क्योंकि यहाँ पे नी है और यहाँ पे अनियर है, तो ध्यान रखिएगा नी में आ लगा दीजिए अनियर, जहां पे लास्ट में क्या हो, नी हो। इसी प्रकार से सानच प्रत्यय है, सानच में क्या होगा, इसमें भी थोड़ा सा अपोजिट है क्योंकि सान यहाँ पे कहीं दिख नहीं रहा है, बट शान से मिलता जुलता क्या है? मान। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, जैसे वर्धमान शक्तिमान दिया हो तो इसमें कौन सा सानच प्रत्यय होगा। और कौन सा है? ल्युट प्रत्यय। ल्युट प्रत्यय कैसे पहचानेंगे? तो इसकी पहचान है नम। इसको आप कहीं नोट कर लीजिए कॉपी में, फिर आप क्वेश्चंस लगाइए। ल्युट प्रत्यय, और इसका एक अलग से हम प्रैक्टिस कराएंगे प्रत्यय क्या। अभी सिर्फ आपको थ्योरी करा रहे हैं और सात आठ क्वेश्चन करा देंगे, फिर एक अलग से वीडियो देंगे। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इसका प्रैक्टिस वाला वीडियो लाया जाए। लगभग पचास क्वेश्चन आपको करा देंगे, उसी में से दो क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आ जाएगा। ठीक है, तो कमेंट जरूर करिएगा। यहाँ पे अनियर आप समझ गए, मान आप समझ गए। यहाँ पे समझने वाली बात है कि माना अलग है और वान अलग है। अब जब मान कहेगा वर्धमान दिया हुआ है तो वहां पे सानच प्रत्यय होगा, लेकिन जैसे यहाँ पे पठितवान है, थोड़ा सा अंतर है, बोलने में बिल्कुल एक जैसा लग रहा होगा। पठितवान है, हर्षितवान है, तो यहाँ पे त्वतु प्रत्यय होगा। कौन सा? त्वतु। ये अंतर को आप समझिएगा, अपनी कॉपी में नोट करिएगा। जैसे यहाँ पे क्या है, शब्द के अंत में क्या होगा? ति, गति, प्रति, मति, तो यहाँ पे कौन सा होगा? तिन प्रत्यय होगा, अक्तिन प्रत्यय होगा। ध्यान रखिएगा इसको भी। अभी क्वेश्चन जब आप करेंगे तो आपको आसान लगने लगेगा। अगला है यहाँ पे लेप, इसकी पहचान क्या है? कोई उपसर्ग हो, फिर मूल शब्द हो और अंत में या मिलेगा। जैसे प्रा क्या है? उपसर्ग है, या के आ क्या है? उपसर्ग है, ठीक है, और इसके बाद मूल शब्द है, उसके बाद अंत में क्या है? या है। तो इसकी पहचान यही, उपसर्ग के बाद मूल शब्द हो और फिर अंत में या हो। प्रफट, प्रपठ, आगत्य, इस तरीके से आप पहचान सकते हैं। अगला प्रत्यय यहाँ पे लोड़, लोड़, इसको आप कैसे पहचानेंगे? तो इसकी पहचान यह है कि मूल शब्द के अंत में कह दिया होगा। क्या दिया होगा? कह, पाठकः, लेखकः, गायकः, है ना। तो इस प्रकार से दिए होंगे शब्द, वहां पे क्या होगा? ये वाला प्रत्यय होगा। इसको बोलने में थोड़ा सा अजीब सा लग रहा होगा। अगला है यहाँ पे गच प्रत्यय, इसमें क्या होगा? सार्थक कोई शब्द होगा और विसर्ग दिया होगा, कोई सार्थक शब्द दिया होगा और कोई विसर्ग दिया होगा। अब इससे संबंधित क्वेश्चंस को हम कराते हैं। इससे पहले यहाँ पे शॉर्ट में जान लीजिएगा तद्धित प्रत्यय क्या होता है। ये जो है संज्ञा या सर्वनाम के अंत में आने वाले प्रत्यय तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे वहां पे क्या था, क्रिया के साथ लगते थे, यहाँ पे संज्ञा या सर्वनाम। जैसे क्या है, मतुप, तो मतुप मतुप के कुछ उदाहरण है यहाँ पे गुणवान, श्रीमान, तो इसको आप पहचानेंगे कैसे? यहाँ पे अंत में क्या है, मान है। वहां पे क्रिया के साथ में लगा था, यहाँ पे संज्ञा सर्वनाम के साथ में, सर्वनाम या संज्ञा के अंत में प्रयोग होंगे। तो यहाँ पे गुणवान, श्रीमान, तो यहाँ पे कौन सा होगा? मत मतुप प्रत्यय होगा। इसी तरीके से इमरिच, इसकी पहचान क्या है? इमा होगा लास्ट में, गरिमा, प्रतिमा, है ना, ऐसे आपको ध्यान रखना है। तरुणिमा, तरम का क्या होगा? तो लास्ट में तरह लिखा होगा, ठीक है। इसी तरीके से ये वाला यहाँ पे तरफ है, क्या है? तरप।
तरम का क्या होगा? लास्ट में तम होगा, तमह, तमह। इष्ठन का क्या होगा? पहचान इष्ट, जैसे वरिष्ठ, गरिष्ठ, सुभीष्ट, निम्निष्ठ, उच्चिष्ठ। ढक में क्या होगा? लास्ट में ए होगा, ए। अण वाले प्रत्यय में क्या होगा? किसी जाति का नाम, जैसे कश्यप, पृथ्वी, पांडव। यहाँ पे एक चीज आपको और ध्यान देनी है कि जो ये अनियर प्रत्यय है, जैसे यहाँ पे नी हमने आपको बताया, तो दो चीजें यहाँ पे हमने और लिखी है। जब ये स्त्रीलिंग में होगा तो ये निया होगा, गमनीया, ठीक है। और जब पुल्लिंग में होगा तो ये विसर्ग लगा होगा, यहाँ पे बड़ा का डंडा है, यहाँ पे विसर्ग है। और जब नपुंसक लिंग में होगा तो ये नियम हो जाएगा। ये अंतर को आप समझिएगा। अब इससे संबंधित कुछ क्वेश्चंस कराते हैं जो आपके सीटेट के एग्जाम में पूछे गए हैं, और इसके बाद आप लोग कमेंट करेंगे तो इसके एक पार्ट टू में हम पचास क्वेश्चन की प्रैक्टिस आपको करा देंगे, ठीक है। देखिएगा ये वाला प्रश्न पूछा गया है, तुमुन प्रत्यांत शब्द कहा, यानी तुमुन से संबंधित यहाँ पे कौन सा शब्द है जिसमें तुमुन प्रत्यय से बना हो? कांडम, स्थातुम, सिंहासनम, प्रजापति। क्वेश्चन नंबर एक, तो तुमुन में क्या आ जाएगा? लास्ट में तुम आ जाएगा, आंसर होगा स्थातुम, दूसरा विकल्प यहाँ पे सही होगा। अगला सवाल देखिए, त्वा प्रत्यांत पदम चित्वा लिखत, कितना आसान आपको अलग ही दिख रहा होगा। त्वा किसमें लगा हुआ है? पहले ही ऑप्शन में दृष्टवा। अब ये मत कहिएगा कि सर अब आसान वाले करा रहे हैं, ये सारे प्रश्न सीटेट दो हज़ार अठारह से दो हज़ार उन्नीस तक ही पूछे गए हैं, पैराग्राफ में पूछे गए हैं, अलग से नहीं पूछे जाते हैं, पैराग्राफ में पूछा जाता है सवाल। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अधोलिखितेषु पदेषु तुमुन प्रत्यांत पदे चिनुतः, तुमुन प्रत्यय इसमें से किसमें है? भुक्त्वा, पीत्वा, तो इसमें आपको लग रहा होगा कि त्वा प्रत्यय लगा हुआ है, बाकी सब में एक ही इसमें बच रहा है जिसमें कौन सा है? तुमुन प्रत्यय। कौन सा? भक्तुम, लिखतुम, पठितुम, बताया था ना हमने आपको। अगला प्रश्न देखिएगा, अधोलिखितेषु पदेषु त्वा प्रत्यांत पदम चिनुतः, त्वा किसमें लगा हुआ है? आदाय, द्रष्टुम, दत्वा, अनुशासनम, सिंपल सा है ना, तो यहां पे आंसर क्या आ जाएगा? दत्वा, त्वा। अगला देखिए, त्वा प्रत्यांत चित्वा लिखत, हंतुम, जेतुम, श्रुत्वा, गंतुम, तो बाकी तो एक जैसे, इतना तो आपको लग रहा होगा कि ये तीन देखिए एक जैसे लग रहे हैं, ये अलग अलग रहा है, और वैसे भी यहाँ पे एक त्वा है तो इसका भी आंसर क्या आ जाएगा? श्रुत्वा के साथ। अगला सवाल देखिए, सुप्तः इति पदे कः प्रयुक्तः? सुप्तः यहाँ लिखा था क्या? यहाँ पे श्रुत्वा था। सुप्तः इति पदे कः प्रत्ययः प्रयुक्तः? सुप्तः में कौन सा प्रत्यय प्रयोग हुआ है? तो त्वा तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ पे सुप्त्वा तो है नहीं, तुमुन भी नहीं होगा क्योंकि भक्तुम होता है उसमें, तो यहाँ पे एक ही आंसर आपका बचेगा त्वा, ता प्रत्यय, आधा का और ता, सुप्तः। अगला देखिए, तो ये हमने छह प्रश्न आपको कराए हैं जो सीटेट ने पूछे हैं। अब कमेंट करके आप बताइए इसकी प्रैक्टिस करा दी जाए या फिर आप इतने में ही समझ गए हैं, कमेंट करके आप हमें जरूर बताइएगा। यहाँ पे आपको कुछ और वीडियोस बन करके आ रहे होंगे जो हमने आपको संस्कृत की मैराथन कराई है, सीटेट स्पेशल जो मैराथन कराई है, उनके वीडियोस के लिंक यहाँ पे बन करके आ रहे हैं, उनको आप क्लिक करके देख सकते हैं। आपको आपकी परीक्षा के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। अगर आप इतना समझ ले जाते हैं तो दो नंबर आपके पक्के हैं।